Hello friend, popular TV serial Yeh Rishta Kya Kehlata है कि आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि एक साल बाद अभीरा आई अपने बच्चे के साथ वापस पोद्दार निवास तो वहीं अभीरा को देखकर पोद्दार परिवार के उड़े होश। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अरमान बच्चे को टर्मिनेट करने का बड़ा फैसला कर लेगा तो वहीं अभीरा अपने बच्चे को बचाने के लिए चुपचाप पोद्दार परिवार निवास छोड़कर चली जाती है। तो वहीं अरमान के तो पैरों तले ज़मीन ही खिसक जाएगी और वो पागलों की तरह अभीरा को हर कहीं ढूंढते हुए नजर आने वाला है। तो वहीं अरमान अभीरा के इस फैसले से पूरी तरह से टूट के बिखर जाएगा, जहां अरमान ना तो अपना ख्याल रखेगा और ना ही वो कुछ ठीक से खाते पीते नजर आने वाला है। तो वहीं अरमान हर पल बस अभीरा को ही याद करता रहेगा और उसे ढूंढते हुए नजर आने वाला है, जहां अरमान के इस पागलपन का बखूबी फ़ायदा उठाते हुए नजर आने का संजय। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां इसी दौरान अरमान को एक बहुत बड़ा केस मिलेगा तो वहीं संजय बड़ी ही चालाकी से अरमान को उल्टा उसी के केस में फंसा देगा, जहां दूसरी तरफ अभीरा सारी मुश्किलों को अकेले ही झेलते हुए, सारी परेशानियों को पार करते हुए हिम्मत के साथ अपने बच्चे को जन्म दे देगी। तो वही अभीरा अरमान के पास वापस लौटने का फैसला करेगी और कहते हुए नजर आने वाली है कि मैं जानती हूँ मेरे सिली बॉय, इन नौ महीने तुमने मुझे कितना मिस किया होगा, मुझे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा होगा, पर मैं ये भी जानती हूँ मेरे खड़ूसमान, जब मैं तुम्हारे हाथों में अपने बच्चे को रखूँगी, छोटे से अरमान को दूंगी ना, तो तुम सारी नाराज़गी दूर हो जाने वाली है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अभीरा खुशी खुशी एक साल बाद लौटेगी पोद्दार निवास अपने बच्चे के साथ, तो वही अभीरा को देखकर हर कोई हो जाएगा शौक, जहां पोद्दार निवास पर और पोद्दार परिवार पर अब रूही का कंट्रोल होने वाला है। तो वही अभीरा और उसके बच्चे को घर के बाहर ही रोक दिया जाएगा और अंदर आने से मना कर दिया जाएगा और मान की हालत का जिम्मेदार अभीरा को ही ठहराकर उसे धक्के मारकर घर से दूर कर दिया जाएगा, जहां अभीरा सच्चाई का पता लगाएगी और अपने बच्चे को अपनी ताकत बनाकर अरमान को जेल से रिहा करवाते हुए नजर आने वाली है। तो वहीं दोस्तों अभीरा लेगी हर किसी से अपना बदला और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।